नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो संभवतः आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप नींद में हैं तो नींद में सपना देखना ये प्रकृति का then है। जब भी लोग नींद में होते हैं तो कोई ना कोई सपना, कोई ना कोई स्वप्न लोग अवश्य देखते हैं। और आपको पता होगा कि हर एक सपने का आपके जीवन से कोई ना कोई अर्थ, कोई ना कोई संबंध भी अवश्य होता है। अगर आप नींद में हैं तो सपना देखेंगे ही देखेंगे, और अगर आप सपना देखते हैं तो उस सपने का आपके जीवन से कोई ना कोई संबंध, कोई ना कोई मतलब अवश्य होगा। होता क्या है कि लोग सपना देखते हैं परंतु सपने का जो मतलब है वो लोग समझ नहीं पाते हैं, और इस कारण से वो अपने आने वाले वक्त के बारे में, अपने आने वाले समय के बारे में लोग जान नहीं पाते हैं और इससे उनके जीवन में समस्या हो जाती है। परंतु आपको चिंता नहीं करना है। अगर आप नींद में हैं और आपने नींद में Sapne Me Hathi के बच्चे को देखा है तो हाथी के बच्चे को देखने का मतलब क्या होता है, इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में क्या बदलाव होगा, क्या परिवर्तन होगा, क्या कोई फ़ायदा होगा या कोई नुकसान होगा, बहुत बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को Subcribe कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, आपको बता दें, अगर आप नींद में हैं तो नींद में हाथी के बच्चे को देखना सुख समृद्धि का संकेत होता है। ये सपना बहुत ज़्यादा अच्छा और बहुत शानदार होता है। अगर आपने Sapne Me Hathi के बच्चे को देखा है तो आपके जीवन में सुख समृद्धि बहुत ज़्यादा आने वाली है। आपके समाज में, आपके प्रतिष्ठा में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा। समाज के लोग आपका सम्मान करेंगे। आपके सुख में तो बढ़ोतरी होगी ही होगी, साथ में आपके वैभव में भी बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी। अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या थी तो आपका दाम्पत्य जीवन भी बहुत ज़्यादा मधुर हो जाएगा। अगर आपके प्रेम संबंध में कोई परेशानी थी तो आपका प्रेम संबंध भी बहुत ज़्यादा शानदार होगा और प्रेमी प्रेमिका का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। अगर आपके जीवन में धन संपत्ति की समस्या थी, पैसों की परेशानी थी, तो आपको चिंता नहीं करना है। आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे और आपकी जो आमदनी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। अगर आपके परिवार में सुख शांति की कमी थी, आपके परिवार में तनाव था, तो आपका पारिवारिक जीवन भी सुख शांति से भर जाएगा और पारिवारिक जीवन शानदार हो जाएगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को Subcribe कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।